कैसी भी कमजोरी हो, चक्कराना, हाथ, पैर, या बदन दर्द, या फिर कमर दर्द हो, खून की कमी हो, चार बार में ही हो जाएगी, हमेशा के लिए जड़ से खतम, और आपके सरीर के अंदर किसी भी तरहें कि कोई कमजोरी नहीं होगी, नमस्कार दोस्तो, दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे, जो आपके सरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा, और आपके सरीर में नई ताकत का संचार करेगा, जिससे कि आपका पूरे सरीर के अंदर सांड जैसी ताकत आ जाएगी, और आप दोस्तो आपके सरीर में कभी कमजोरी नहीं आएगी, आपके सरीर के अंदर कैसी भी कमजोरी हो, वो भी जड़ से खतम हो जाएगी, और आपकी साधी सुदा लाइब बड़ी अच्छे से गुजरेगी, दोस्तो आपके सरीर में किसी भी तरहें का कोई भी दर्द हो, ये तो कैल्सियम का खजान है जो आपकी हडियों को वज्जर के समान मजबूत होना देगा और यदि आपके सरीर के हडियां मजबूत होंगी तब आपको सरीर में किसी भी तरह के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों ये आपके सरीर में खून की कमी कभी इलाज करेग आपको कोई भी बिमारी नहीं लगे और दोस्तो इस नुस्खे का असर भी आपको चार बार लेने से ही दिखाई देगा इतना चमतकारी और इतना कारगर है ये नुस्खा तो चले दोस्तो आपको बताते हैं कि इस नुस्खे को आपने बनाना कैसे है दोस्तो इस नुस्खे की जो सबसे पहली मुख्य समगरी हैं वो है दोस्तो तिल, सफेद तिल दोस्तो तिल के बारे में कौन नहीं जानता यह विटामिन, मिन्रल, कैलसियम, आइरन, मैगनीशियम, फाइबर, कोपर, जिंक, प्रोटीन आदी से भरपूर है और दोस्तो बहुत सारी बीमारियों का इलाज करने में यह बहुत अधिक कारगर हैं चाहे ब्लडपैसर का इलाज करना हो, या हाट के रोगों से आपको बचाना हो या diabetes को control करना हो, या आपकी हड़ीयों को मस्बूत बनाना हो या सरीर में खून की कमे का इलाज करना हो या आपके चहरे पर तेज लाना हो हर त्रहें की बीमारी में ये दिल काम आते ही और बहुत अदिक चमतकारी भी है अब जानते हैं दूसरी इसमें मुख्य समगरी वो है दोस्तो बादाम और दोस्तो बादाम के फाइदतों आप जानते ही होंगे जो भी विक्ति है उसको हर रोज बादाम का सेवन करना चाही क्योंकि यदि कोई भी विक्ति बादाम को हर रोज ख़ाएगा तो उसको कभी डोक्टर के बास नहीं जाना पड़ेगा इतना चमतकारी है बादाम का सिवन बादाम आपके दिमाग को तेज करने के साथ सथ आपको पेट से लेकर दिल तक की बीमारियों से भी हमेशा बचाए रखने का काम करता है और आपके सरीर को सकती साले बनाता है आपके सरीर को हरत रहे की बीमारी से बचाता है आपकी हड़ीों को वजर के समान मजबूत करता है मुटापे को कम करने का काम करता है डाइवटीज रोगियों के लिए वरदान की तरह है और दोस्तो इसमें जो तीसरी मुख्य समगरी है वो है दोस्तो दूद और दोस्तों दूद के फाइदों के बारे में तो हम जानते ही हैं, क्योंकि हम बच्पन से ही दूद का सेवन करते आ रहे हैं, और दोस्तों हमें घर में यही सखाया जाता है, कि यदि आपको ताकतवर बनना है, तो हर रोज दूद भी हैं, तो चले दोस्तों आपको बताते है कि इस नुस्खे को आपने बनाना कैसे हैं। दोस्तों सबसे पहले तो अपने तिल लेने हैं और उनको अच्छी त्रहे से भून लेना है किसी फ्राइपन में डालकर किसी बरतन में डालकर जैसे कि यह हम उनको भून रहे हैं। उनको हलकता सा ब्राउन कर लए यह हमारी तील ready हो गय अब बाताती है बादां दोस्तों आपने क्या करना है रात को चार बादां लेकर एक गिलास पाने वीगो कर रखतेने अब इस नुसके को हमने बनाना है सुबह हमने क्या करना है एक गिलास दूद को लेकर बर्तन में डाल कर आग पर उबलने के लिए रख देना है अब उसमें हमने एक चमच जो तिल भूने थे उनको डाल देना है और चार बादान उनको भी छील कर उनको अच्छी तरह से कोट कर हमने इस दूद में डाल देना है और यदि आप इसमें सवाद के लिए मिसरी मिलाना चाहें तो मिला सकती हैं रोगों से लड़ने की सकती, इम्यून पावर बहुत अधिक बढ़ जाएगी, जिसे कोई भी विमारी और कोई भी वाइरस आपके आसपास नहीं आएगा, आपको कमर दर्द, जोडों के दर्द, घुटनों के दर्द की कभी सिकायत नहीं होगी, आपकी हाडिया मजबूत बन और इसन उसके का प्रियोग करें, और अपने सरीर को बिल्कुल सवस्त मना दें, तो दोस्तों, यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे, तो प्लेज लाइक को और शेयर जरूर कीचे, इसके साथ में आप हमारे चैनलन को भी सब्सक्राइब कीच ताकि आपको हमारी सबी आने वली वडियो की नोटिफिकेशन आतरहे धन्यवाद दोस्तों